नमस्कार दोस्तों, मुंबई के सटे nallasopara इलाके में लगातार जो आपराधिक मामले हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं, चाहे वो लूटपाट की हो, चोरी की हो या फिर चैन स्नैचिंग की हो। आज एक बार फिर से मुंबई के से सटे nallasopara इलाके में आज एक महिला के साथ जी हाँ चैन स्नैचिंग हुई। अड़सठ साल की ये महिला थी। फिलहाल जो है बता दें कि चैन स्नैचिंग का जो आरोपी है वो गिरफ्तार हो चुका है। अचोले पुलिस ने एक साथी चैन छिनौती के आरोप की गिरफ्तार की है। पुलिस ने उसके पास से लाखों रुपए का आभूषण जब्त किया है। इसके साथ ही कई मामलों का खुलासा भी हुआ है। यह कार्रवाई जो है वो डीएसपी परिमंडल दो और पूर्णिमा चौगले श्रृंगी व एसपी उमेश माने पाटिल के मार्गदर्शन में अचोले पुलिस स्टेशन के पीआई बाला साहेब पवार व अपराध जांच शाखा की टीम ने की है। बता दें आपको, सिर्फ nallasopara ही नहीं, वसई, विरार, नायगांव, इन तमाम जगहों पर काफ़ी जगहों पर जो है चैन स्नैचिंग की जो है केसेस होते थे। बता दें आपको, ज़्यादातर मामले देखने को मिलते हैं वसई, nallasopara में, और अब तो नायगांव में भी देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि नायगांव का कुछ इलाका बहुत ही ज़्यादा सुनसान है, जिसकी वजह से वहाँ पर भी आपराधिक मामले बढ़ते जा रहे हैं। इसलिए थोड़ी सावधानी बरतें। अगर आपके साथ भी ऐसी कोई घटना है तो उसके मामले में पुलिस को कंप्लेन ज़रूर करें।